नमस्कार and welcome to my YouTube channel English for all. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है वर्ग छः से पाठ संख्या ग्यारह। जी बच्चों, class 6 से लेसन नंबर 11, जिसका नाम है Akbar एंड बीरबल। बच्चों, आप लोग भी Akbar और बीरबल की कहानी खूब सुनते होंगे और एक दूसरे से कहते भी होंगे। उन्हीं कहानियों में से एक आज है जो मैं आपको वर्ग छः में पाठ संख्या ग्यारह के रूप में समझाने की कोशिश करूंगा। जी बच्चों, Akbar एंड बीरबल। तो सबसे पहले ये वामक को लेते हैं। यहाँ लिखा है बच्चों, Tenali Raman, Mulla Nasruddin, Gonu Jha and Birbal are some famous characters from the folk tales of India. बच्चों, कैरेक्टर्स का मतलब होता है पात्र, चरित्र। फेमस का मतलब होता है मशहूर, और फोक टेल्स का मतलब होता है लोक कथाएं। ऑफ इंडिया मतलब भारत की, मतलब भारत की लोक कथाओं के। लोक कथा किसको कहते हैं? जो स्थानीय स्तर पे बुजुर्गों के द्वारा जो कथाएं कही जाती है उसी को लोक कथा या अंग्रेजी में फोक टेल्स कहते हैं। तो वार्मर में लिखा है कि बच्चों कि भारत की दंत कथाओं में, भारत के फोक टेल्स में, लोक कथाओं में जो महत्वपूर्ण फेमस कैरेक्टर्स पात्र हैं ना, वे हैं तेनाली रामन हैं, मुल्ला नसरुद्दीन हैं, गोनू झा हैं और बीरबल हैं। Do you know any folk tale? क्या आप कोई लोक कथा जानते हैं? Tell it to your class. अगर आप जानते हैं तो अपने वर्ग में उस कथा को कहिए। बच्चों, आप भी गोनू झा और बीरबल के बारे में बहुत सुने होंगे, है ना? तो आइए आज Akbar और बीरबल वर्ग छः की पाठ संख्या ग्यारह की शुरुआत करते हैं। बच्चों लिखा है there was a Mughal emperor. बच्चों, एम्पेरर का मतलब होता है सम्राट, नेम्ड का मतलब होता है नामक। तो लिखा है there was a great, sorry, there was a Mughal emperor in India. Bharat में एक मुगल शासक थे, मुगल सम्राट थे, नेम्ड Akbar, जिनका नाम Akbar था, the great, जिनका नाम क्या था? Akbar the great, मतलब Akbar महान कहा जाता है। His full name was Jalaluddin Muhammad Akbar. बच्चों, Akbar the great, आप जब बड़े हो जाओगे ना तो इतिहास की पुस्तकों में Akbar के बारे में पढ़ेंगे। Akbar क्या थे? मुगल एम्पेरर थे, मुगल सम्राट थे बच्चों। His full name, उनका पूरा नाम, वाज का मतलब था जलालुद्दीन मुहम्मद Akbar जो था, Akbar का पूरा नाम था। He himself was illiterate. बच्चों, इलिटरेट का मतलब होता है अनपढ़। जी बच्चों, इलिटरेट का मतलब होता है अनपढ़, और हिमसेल्फ का मतलब हो गया स्वयं। <clears throat> ही हिमसेल्फ वाज इलिटरेट, है ना, Akbar स्वयं अनपढ़ थे। Akbar जो थे ना, Akbar the great, Akbar महान, वे स्वयं अनपढ़ थे, इलिटरेट थे, पढ़े लिखे नहीं थे।
बट ही इनवाइटेड, लेकिन Akbar इनवाइट करते थे, मतलब आमंत्रित करते थे, बुलाते थे। सेवरल का मतलब अनेक। लर्नड पीपल, बच्चों लर्नड का मतलब होता है विद्वान। बच्चों लर्नड का मतलब होता है ज्ञानी, पंडित, विद्वान। लर्नड पीपल को, ज्ञानियों को, पंडितों को, विद्वानों को, टू his court, court का मतलब होता है दरबार। बच्चों Akbar महान जो थे ना, इलिटरेट थे, अनपढ़ थे, बट इनवाइटेड, लेकिन वे कई विद्वान लोगों को, ज्ञानी लोगों को, पंडित लोगों को अपने दरबार में बुलाते थे। एमोंग these people, यानी जिन पंडितों को, जिन ज्ञानियों को, जिन विद्वानों को Akbar अपने दरबार में आमंत्रित करते थे ना, एमोंग these people, उन लोगों में शामिल थे। सुनिए, नाइन वेयर वेरी फेमस, उन लोगों में नौ जो थे ना बड़े ही फेमस थे, बड़े ही मशहूर थे। दे वेयर कॉल्ड नवरत्न, उन नौ लोगों को नवरत्न कहा जाता था। बच्चों Akbar अनपढ़ थे, लेकिन पढ़े लिखे लोगों को अपने दरबार में आमंत्रित करते थे। तो जितने लोगों को आमंत्रित करते थे ना, उनमें नाइन वेयर वेरी फेमस, नौ बड़े मशहूर थे अपनी विद्वता के लिए। दे वेयर कॉल्ड नवरत्न, उन्हीं नौ लोगों को नवरत्न कहा जाता है। और nine jewels of his court, बच्चों जुअल्स का मतलब होता है रतन, तो उन्हें नवरत्न कहिए या Akbar के दरबार के वे नौ रतन थे। Birbal was one of them, Birbal उन्हीं नौ रत्नों में से एक थे। बच्चों बीरबल जिनके बारे में आज पढ़ोगे ना, तो Akbar के दरबार में जो बहुत सारे पढ़े लिखे लोग आते थे, विद्वान आते थे, पंडित आते थे ना, तो उन, उन लोगों में से नौ जो थे ना बड़े मशहूर थे, उन्हीं को नवरत्न कहा जाता है और बीरबल उन्हीं नवरत्नों में से एक थे। आइए बच्चों आगे बढ़ते हैं। लिखा है कि Birbal is one of the most popular figures. बच्चों मोस्ट पॉपुलर का मतलब होता है सबसे लोकप्रिय, और फिगर का अर्थ होता है सुप्रसिद्ध या महत्वपूर्ण व्यक्ति। इन द इंडियन हिस्ट्री, और एमोंग का मतलब होता है बीच में, एमोंग चिल्ड्रन मतलब बच्चों के बीच में, एज वेल एज के साथ साथ, और एडल्ट्स का मतलब होता है बालिग, सयाने लोग जो वोट करते हैं उनको एडल्ट कहते हैं। तो लिखा है कि Birbal is one of the most popular figures, यानी बीरबल जो थे ना सबसे महत्वपूर्ण, सबसे प्रसिद्ध <clears throat> व्यक्तियों में से एक हैं इन द इंडियन हिस्ट्री, भारतीय इतिहास में, among children as well as adults, यानी बच्चों के बीच और बच्चों के साथ साथ सयानों के बीच भी Akbar जो है ना भारतीय इतिहास के सबसे सुप्रसिद्ध और महत्वपूर्ण व्यक्तियों में से एक हैं। He was Akbar's minister. Birbal क्या थे? Akbar's minister. मिनिस्टर का मतलब होता है मंत्री। वे बीरबल जो थे Akbar के मंत्री थे एंड Akbar लव्ड हिम, और Akbar बीरबल से बहुत प्रेम करते थे, बहुत स्नेह करते थे, बहुत लाड़ करते थे। क्यों समझिए, फॉर his wisdom. बच्चों विजडम का मतलब होता है अकलमंदी, ठीक है, बुद्धिमानी, समझदारी। और ये वीट देख रहे हैं ना, वीट का अर्थ होता है चतुराई, सूझबूझ। और ये ह्यूमर देख रहे हैं ना, ह्यूमर का मतलब होता है हंसाने वाला गुण। यानी बीरबल जो थे ना Akbar के मिनिस्टर थे, Akbar के मंत्री थे। एंड Akbar लव्ड हिम, और Akbar बीरबल से प्रेम करते थे फॉर his wisdom, यानी बीरबल की चतुराई के लिए, अक्लमंदी के लिए, सूझबूझ के लिए, समझदारी के लिए और हंसाने वाले गुण के लिए Akbar अपने मंत्री बीरबल से बहुत प्रेम करते थे। He was a poet. Poet मतलब बच्चों होता है कवि, और ये आथर का मतलब होता है लेखक, और टू का मतलब होता है भी। बच्चों बीरबल जो थे ना पोएट थे, कवि थे, एंड ऑथर टू, और लेखक भी थे। The stories of Akbar and Birbal, यानी Akbar और बीरबल की कहानियाँ, स्टोरीज मतलब कहानियाँ, Akbar और बीरबल की कहानियाँ have been recorded in many books, यानी Akbar और बीरबल की लाजवाब जो कहानियाँ हैं ना, have been recorded, दर्ज की गई हैं, मतलब छापी गई हैं, इन मेनी बुक्स, कई किताबों में भी ये कहानियाँ छपी हैं। Many of these stories have become folk stories in the Indian tradition. बच्चों ट्रेडिशन का मतलब होता है परंपरा, यानी Akbar और बीरबल की जितनी कहानियाँ किताबों में छपी हैं ना, मेनी ऑफ these stories, उन कहानियों में से बहुत सारी कहानियाँ जो है ना, have been, have become, बन गई हैं folk stories in the Indian tradition. भारतीय परंपरा में वे फोक स्टोरीज बन गई हैं, यानी लोक कहानियाँ बन गई हैं, लोक कथाएँ बन गई हैं, और स्थानीय स्तर पे लोग खूब इन कहानियों को कहते हैं, बच्चों का मनोरंजन भी करते हैं और बच्चों का ज्ञानवर्धन भी करते हैं। Here is an interesting story. बच्चों इंटरेस्टिंग स्टोरी का मतलब होता है रोचक कहानी ऑफ Akbar एंड बीरबल। ये रही Akbar और बीरबल की एक रोचक कहानी। तो आइए अब कहानी की शुरुआत करते हैं बच्चों। Once a pandit visited Akbar's court. बच्चों विजिट का मतलब होता है मिलने आना, देखने आना। वंस का मतलब होता है एक बार। Once a pandit visited Akbar's court, यानी एक बार एक पंडित Akbar के दरबार में आए। He was very learned. बच्चों लर्नड का मतलब होता है ज्ञानी, पंडित, विद्वान। यानी जो पंडित Akbar के दरबार में आए ना, वेरी लर्नड, बहुत क्या थे, ज्ञानी थे, बहुत विद्वान थे। एंड could speak, और बोल सकते थे, मेनी लैंग्वेजेज। लैंग्वेज का मतलब भाषाएँ। बच्चों Akbar के दरबार में जो पंडित आए ना, वे बहुत विद्वान थे, बड़े विद्वान थे। And could speak many languages, और कई भाषाएँ बोल सकते थे। He challenged everybody in the court. Court का मतलब दरबार और चैलेंज का मतलब चुनौती देना। पंडित जी ने चैलेंज किया, चुनौती दिया, एवरीबडी माने हर कोई को, इन the court, यानी Akbar के दरबार में जितने लोग थे ना, सबको पंडित ने चुनौती दिया, सेइंग, कहते हुए, that he could answer any question in any language. पंडित ने कहा कि मैं किसी भी प्रश्न का जवाब किसी भी भाषा में दे सकता हूँ। यानी आप किसी भी भाषा में कोई भी प्रश्न उस पंडित से पूछो, पंडित ने कहा कि जिस भाषा में जो कुछ भी आप प्रश्न पूछेंगे उसी भाषा में मैं उस प्रश्न का जवाब दे दूंगा। पंडित ने कोर्ट में सबको ललकारा, चैलेंज किया। The courtiers, दरबार में जितने लोग बैठे होते हैं ना, सबको कोर्टियर्स बोलते हैं, दरबारी बोलते हैं। The courtiers asked him questions in different languages. Different का मतलब भिन्न भिन्न, यानी दरबारियों ने भिन्न भिन्न भाषाओं में पंडित से प्रश्न पूछे। एंड he replied, reply का मतलब जवाब देना, और पंडित ने जवाब दिया, ऑल ऑफ देम, सारे प्रश्नों का उत्तर दे दिया, इन that very language, उसी भाषा में। That very language का मतलब हुआ उसी भाषा में, मतलब दरबारियों ने जिस भाषा में पंडित से प्रश्न पूछा, पंडित ने उन्हीं की भाषा में उनके प्रश्नों का उत्तर दे दिया। He was so expert, बच्चों एक्सपर्ट का मतलब होता है कुशल, दक्ष, प्रवीण। He was so expert, वो इतना कुशल था पंडित, इतना दक्ष था, इतना प्रवीण था इन ऑल these languages, इन सारी भाषाओं में, that no one was able to guess, कि कोई भी व्यक्ति, नो वन, कोई भी व्यक्ति एबल, सक्षम नहीं था, टू गेस, अनुमान लगाना, his mother tongue. Mother tongue का बत-, अर्थ होता है बच्चों मातृभाषा, यानी मेरी माँ घर पे भोजपुरी बोलती हैं, इसलिए मेरी मदर टोंग, मेरी मातृभाषा क्या है, भोजपुरी है। यदि आपकी माँ हिंदी बोलती हैं ना, तो आपकी मातृभाषा क्या है, हिंदी है, ठीक है। तो मेरी मातृभाषा भोजपुरी है। तो बच्चों वह ब्राह्मण इतना एक्सपर्ट, इतना प्रवीण था, कुशल था इन ऑल these languages, कि इन सारी भाषाओं में वह इतना कुशल था, that no one was able to guess his mother tongue, कि कोई ये पता नहीं लगा सकता था, कोई यह गेस, अनुमान नहीं लगा सकता था कि उस पंडित की मदर टोंग, मातृभाषा क्या है। Then he said to the king, तब पंडित ने किंग से, राजा से, सम्राट, एम्पेरर से, Akbar से कहा, if your courtiers find out, बच्चों फाइंड आउट का मतलब होता है पता लगाना, कि अगर आपके दरबारी पता लगा लेंगे my mother tongue by tomorrow, by tomorrow का मतलब कल तक, महाराज यदि आपके दरबारी कल तक मेरी मातृभाषा बता देंगे, यानी अगर आपका कोई भी दरबारी ये बता दे कि मेरी मातृभाषा क्या है, I will accept them wise. Accept का मतलब स्वीकार करना और वाइज का मतलब बुद्धिमान, तो मैं आपके दरबारियों को बुद्धिमान समझ लूँगा। अगर कल तक वे बता दें कि मेरी मातृभाषा मदर टोंग क्या है, तो मैं उनको समझदार समझूंगा, बुद्धिमान समझूंगा। बट लेकिन if they fail to do so, लेकिन वे ऐसा करने में असमर्थ रहे, मतलब यदि वे मेरी मातृभाषा बतलाने में असमर्थ रहे, you should accept my, you should accept, आपको स्वीकार कर लेना चाहिए। मी सुपीरियर का मतलब होता है श्रेष्ठ, टू ऑल ऑफ देम। अगर कल तक, अगर कल तक वे मेरी मातृभाषा बता देंगे तो मैं उनको वाइज मान लूँगा, समझदार मान लूँगा। और अगर कल तक नहीं बता पाए तो महाराज आपको एक्सेप्ट करना होगा, आपको स्वीकार करना होगा कि मैं आपके सारे दरबारियों से श्रेष्ठ हूँ, ज़्यादा बड़ा विद्वान हूँ, बड़ा पंडित हूँ, बड़ा ज्ञानी हूँ, आपको ये मान लेना होगा। चुनौती दिया Akbar को, किसने बच्चों? पंडित ने। एम्पेरर एग्रीड, बच्चों Akbar जो थे ना, एग्रीड मतलब सहमत हो गए, ठीक है, Akbar जो थे ना सहमत हो गए। He asked all the courtiers, Akbar ने सारे दरबारियों से कहा, आस्क्ड मतलब कहा, Akbar ने सारे दरबारियों से कहा, टू जज the pandit's mother tongue, कि पंडित की मातृभाषा पता लगाओ। Akbar ने सारे दरबारियों से कहा कि सुनो, इस पंडित की जो मदर टोंग है, जो इसकी मातृभाषा है ना, पता लगाओ। ऑल ऑफ देम फेल्ड, सारे दरबारी फेल हो गए, असफल हो गए, किसी को पता नहीं चला कि इस पंडित की मातृभाषा क्या है। Now Akbar turn to Birbal, और अब Akbar जो थे ना टर्न टू बीरबल की ओर मुड़े, एंड आस्क्ड हिम, और बीरबल से कहा, to solve this problem. Solve का मतलब होता है हल करना, प्रॉब्लम मतलब समस्या। अब Akbar जो थे ना हार कर, हार पाच करके बीरबल की तरफ मुड़े और बीरबल से कहे कि बीरबल सॉल्व दिस प्रॉब्लम, इस समस्या का समाधान करो, ये बताओ कि इस पंडित की मातृभाषा क्या है। Birbal accepted the challenge. Accept मतलब स्वीकार करना, चैलेंज मतलब चुनौती। बच्चों बीरबल ने चुनौती स्वीकार कर ली कि महाराज मैं कल तक बता दूंगा कि इस पंडित की मातृभाषा क्या है। सुनिए क्या होता। That night, that night मतलब उसी रात, Birbal went to the pandit's bedroom. उसी रात बीरबल जो थे ना पंडित के शयन कक्ष में गए। बेडरूम का मतलब सोने वाला कमरा, शयन कक्ष में गए। When he was fast asleep, fast asleep का मतलब होता है गहरी नींद में होना। जब ब्राह्मण गहरी नींद में थे ना बच्चों, उसी समय बीरबल जो थे पंडित के बेडरूम में गए। बीरबल टिकल्ड his ear, बच्चों टिकल्ड का मतलब होता है गुदगुदाना। जैसे आप कान किसी का खोदते हैं ना बच्चों, बड़ा अनमना लगता है, तो उसी प्रकार से विथ अ ड्राई ग्रास, एक सूखी घास से, यानी एक पतली लकड़ी से बीरबल ने सोए हुए पंडित के कान को क्या किया, खोदा, गुदगुदाया। The pandit sleep was disturbed. Sleep का मतलब यहाँ पे नींद हुआ। पंडित की जो नींद थी ना बच्चों, उसमें बाधा पहुंची, डिस्टर्ब हुआ। यानी पंडित गहरी नींद में सोया हुआ था रात में, और उसी रात उसके कमरे में बीरबल पहुंच गए और बच्चों एक सूखी लकड़ी से उसके कान को गुदगुदाया या कान को खोदा, तो उसकी नींद डिस्टर्ब हुई, नींद बाधित हुई। He turn to the other side and slept. वह करवट बदला, पंडित था ना अकबकाया और करवट बदला एंड स्लेप्ट, और फिर सो गया। Birbal tickled his ear again. Birbal, Birbal ने बच्चों फिर उसी लकड़ी से इसके कान को एक बार फिर से गुदगुदाया, कान को एक बार फिर से खोदा, मतलब उसके कान में एक बार और लकड़ी लगाई।
Now the pandit sleep was disturbed, इस बार पंडित की नींद थी ना और बाधित हुई। ही वोक अप, पंडित जाग उठा, एंड सेड लाउडली, और जोर से चिल्ला करके कहा, यानी वो गहरी नींद में सोया था। बीरबल जो थे ना उसके कान में लकड़ी खोद रहे थे, तो अकबकाया और करवट बदल के फिर सो गया। और जैसे फिर सोया तो दूसरे कान में फिर इन्होंने लकड़ी लगाई और फिर कान को खोदा। इस बार वह जगा एंड सेड लाउडली, और जोर से चिल्लाया, इवरोद्दी। ये बच्चों की भाषा है, who is it, इसका मतलब हुआ कि अरे कौन है। बीरबल हीड हिमसेल्फ, बीरबल ने अपने आप को हीड कर लिया, मतलब छुपा लिया। When the pandit saw there was no one, he slept again. जब पंडित ने चारों तरफ देखा तो वहां पे कोई नहीं था, चूंकि बीरबल छुप गए थे, लेकिन वो अपनी भाषा में बोल चुका था, जिसका अंग्रेजी में मतलब होता है who is it, कौन है। तो जब पंडित ने चारों ओर देखा कोई नहीं था, ही स्लेप्ट अगेन, वह फिर सो गया। बीरबल केम बैक, और जब वह सो गया तो बीरबल फिर से वापस आ गए। The next morning, अगले सुबह, the court assembled, राजा का दरबार, राजा के दरबार में सब लोग असेंबल हुए, मतलब सब लोग इकट्ठे हुए, दरबार लगी। The pandit repeated his question, तब पंडित ने फिर से अपने क्वेश्चन को, प्रश्न को रिपीट किया, मतलब दोहराया। What his mother tongue was, पंडित ने फिर से राजा के दरबार में अपने प्रश्न को दोहराया कि बताओ मेरी मातृभाषा क्या है। बीरबल फाइनली रिप्लाइड, किसी ने जवाब नहीं दिया, सब खामोश थे। बीरबल फाइनली रिप्लाइड, अंततः, फाइनली मतलब अंततः, अंत में बीरबल ने रिप्लाई किया, बीरबल ने जवाब दिया, Telugu is the pandit's mother tongue, महाराज इस पंडित की मातृभाषा तेलुगु है। The pandit was very much surprised at Birbal's correct answer. बच्चों करेक्ट आंसर का मतलब सही जवाब, यानी बीरबल के सही जवाब पे पंडित था ना वेरी मच सरप्राइज, बहुत आश्चर्यचकित रह गया कि अरे बीरबल ने सही जवाब बता दिया, कैसे इसने सही जवाब बता दिया। And accepted his defeat, defeat का मतलब हार और पराजय। और बच्चों जैसे ही बीरबल ने सही जवाब दिया, the pandit accepted his defeat, पंडित ने अपनी हार क्या कर ली, स्वीकार कर ली। Akbar आस्क्ड बीरबल, Akbar ने बीरबल से पूछा, हाउ कैसे, ही फाइंड आउट, फाउंड आउट पता लगाया the answer. बच्चों Akbar ने तब बीरबल से पूछा कि बीरबल तुमने पंडित की मातृभाषा को कैसे पता लगाया। बीरबल सेड, बीरबल ने कहा, दैट की a man in distress, Birbal ने महाराज से कहा कि महाराज जब भी कोई व्यक्ति डिस्ट्रेस में होता है ना, पीड़ा में होता है, कष्ट में होता है, संकट में होता है ना, always talks in his mother tongue, तब वह हमेशा अपनी मातृभाषा में बोलता है। बच्चों आप भी सीख लीजिए, जब भी कोई व्यक्ति बहुत संकट में होता है, कष्ट में होता है, पीड़ा में होता है, तकलीफ में होता है ना, तो उसके मुंह से उसकी मातृभाषा ही निकलती है। बीरबल ने राजा से कहा।
इन स्लीप, इन स्लीप का मतलब होता है नींद में। यानी बीरबल ने राजा से कहा कि महाराज, जब भी कोई व्यक्ति गहरे संकट, पीड़ा, कष्ट में होता है ना, तो नींद में उसके मुंह से उसकी मातृभाषा में ही आवाज़ निकलती है। और मैंने कल रात इनके कान में वो लकड़ी लगा करके इनका कान खोदा, ये गहरी नींद में थे, बड़ी इनको कष्ट हुई, तब ये अकपका करके जगे और तेलुगु में ही इन्होंने जवाब दिया कि कौन है। इस प्रकार से मैं समझा, समझिए। Then he narrated the whole story of the previous night. Previous night मतलब गत रात्रि, होल स्टोरी मतलब पूरी कहानी, नैरेट मतलब कहना। तब बीरबल ने Akbar से कल रात क्या हुआ पूरी कहानी कही कि कैसे मैंने इनके कान को गुदगुदाया और ये नींद में ही अपनी मातृभाषा में बोले कौन है, और यही कारण है कि मैं इनकी मातृभाषा जान पाया। Akbar praised him, प्रेज का मतलब तारीफ करना, बड़ाई करना, प्रशंसा करना। Akbar ने बीरबल की तारीफ की, उनकी प्रशंसा की, उनकी बड़ाई की, फॉर his timely wisdom, यानी समय रहते बीरबल ने जो विजडम दिखाई, जो बुद्धिमानी दिखाई, जो समझदारी दिखाई ना, इसके लिए Akbar ने बीरबल की खूब क्या की, तारीफ की। अगर बीरबल ने अक्लमंदी नहीं दिखाई होती तो राजा को हार स्वीकार करनी पड़ती और ये मान लेनी पड़ती कि इस दरबार का सबसे समझदार व्यक्ति नवरत्नों में से कोई नहीं बल्कि यह पंडित है। बच्चों, यह कहानी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कुछ शब्द अवश्य लिखें। अगर कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने सुझाव भी दें और इस वीडियो को समाप्त करने से पहले मेरे साथ बोलें जय हिंद।